नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें आपकी लिए जा रही हैं। और इन सभी क्लासों में आप लोग इतिहास के बारे में पढ़ेंगे, भूगोल के, संविधान के, इकोनॉमी और विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे। आप लोग जो जीएस पहला पेपर देखते हैं ना प्रीलिम्स का, और इसी के आधार पर आप देखते हैं कट ऑफ बनती है और आप लोग मुख्य परीक्षा में पहुँच पाते हैं। तो इन सभी को सब्जेक्ट को कवर किया जाएगा। और मेरा ऐसा मानना है कि देखिए, अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या state PCS की तैयारी कर रहे हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं, तो ये सभी क्लासें आप लोगों को प्रारंभिक परीक्षा में भी फायदा देंगी और आप लोगों को मुख्य परीक्षा में भी फायदा देंगी। आपका बेस मजबूत होगा, आप लोग और अच्छे से स्कोर कर पाएंगे। और इसमें आपने देखा होगा कि पिछली क्लास में हम लोगों ने आप तक आपका गुप्तोत्तर काल देखा था, उसके बारे में एक ओवरव्यू लिया हुआ था। इन क्लासों को एक से दो बार देखिए और आराम से निकल जाइए आप लोग, ठीक है। आज की इस क्लास में हमें दक्षिण भारत के बारे में बात करनी है। जो दक्षिण भारत के शासक थे, जो वंश रहे हैं, उनका एक ओवरव्यू ले लेते हैं। और इसके लिए देखिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, उसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसमें आपको सभी सब्जेक्ट की सभी क्लासें आप लोगों को आसानी से मिल जाएंगी और यहाँ आप लोग देखते रहिएगा। अगर हम लोग दक्षिण भारत की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि दक्षिण भारत आप लोगों को यहाँ दिखाई भी दे रहा होगा। देखिए ये है आपका दक्षिण भारत, ठीक है। इसी क्षेत्र में जो भी शासक हुए इन्हीं के बारे में बात करनी है। गुप्तोत्तर काल में उत्तर भारत की भांति दक्षिण भारत में अनेक छोटे छोटे राज्यों का शासन था और इन छोटे राज्यों में पल्लव, चालुक्य एवं राष्ट्रकूटों ने कुछ हद कुछ महत्ता प्राप्त की थी। और दक्षिण भारत के एक बड़े भाग पर न केवल लंबे समय तक इन्होंने शासन किया, बल्कि दक्षिण में सांस्कृतिक विकास को भी इन्होंने बढ़ावा दिया। छोटे राज्यों में कृष्णा गोदावरी क्षेत्र में शासन करने वाले इक्ष्वाकु और विदर्भ के वाकाटकों ने भी कुछ महत्ता प्राप्त की। ये दोनों राज्य सातवाहनों के अवशेष पर उदित हुए थे और इनमें से वाकाटकों ने कुछ समय के लिए उत्तरी महाराष्ट्र और विदर्भ के क्षेत्र में भी स्थायी शासन किया था, इक्ष्वाकु और विदर्भों के, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि ये आप लोग इसे map को देख लीजिए, पहले किसे map को देख लीजिए। ये दक्षिण भारत है और आप सभी जानते हैं 320 से 800 ईस्वी तक माना जाता है। ये हिंद महासागर हो गया, अनुराधापुर हो गया, ताम्रपर्णी, सीलोन, इसे श्रीलंका जैसे आज आप लोग कहते हैं ना, इससे पहले क्या करते थे, इससे पहले कहते थे आप लोग सीलोन, ठीक है।
और इसमें आप लोग देखें तो अरब सागर हो गया आपका, बंगाल की खाड़ी हो गई, और ऊपर देखेंगे नर्मदा, ताप्ती नदी, महानदी हो गई ये आपकी, ठीक है। और ये गोदावरी नदी हो गई आपकी, गोदावरी नहीं पश्चिमी चालुक्य हो गए, ये राष्ट्रकूट हो गए, ये आप देखेंगे कल्याणी हो गए, ये मान्यखेत, कृष्णा नदी है, ये पूर्वी चालुक्य हो गए, गोदावरी नदी। और उसके बाद आप देखेंगे तुंगभद्रा नदी और उत्तरी पेन्नार, नेल्लोर, ये आप देखेंगे क्या है पालगुंड, कोलार, ये आपका मन्ने, कावेरी नदी है, ये आपका सेत्तान वामल, मदुरई, पांडु, और ये आप देखेंगे गज्जी, गजौर, गंज और चोल यहीं, ठीक है। ये श्री पूर्वियम, महाबलीपुरम, ये कांची, नेल्लोर, ये पल्लव शासक हैं यहाँ पालार, पालर आप देख रहे हैं, दक्षिण में पेन्नार। ये सभी आप लोगों को इनके बारे में आगे जाके पढ़ना है। तो एक ओवरव्यू है ये आपका दक्षिण भारत के जो भी शासक रहे हैं इनका मैप में जहाँ शासन रहा। तो सबसे पहले हम लोग वाकाटक वंश के बारे में बात करते हैं। इनका समय रहता है 250 ईस्वी से 550 ईस्वी तक। दक्षिण पर दक्षिणावर्त में सातवाहन के वंश के बाद वाकाटक वंश का शासन स्थापित हुआ और जिनका मूल निवास विदर्भ या बरार था। इनका मूल निवास स्थान कहाँ था? विदर्भ बरार का क्षेत्र इनका था। और इनका कुलागत धर्म शैव था और शैव धर्म को मानने वाले थे। ये लोग विष्णु वृद्धि वंश के ब्राह्मण थे और विंध्य शक्ति ने अपने को स्वतंत्र करके इस वंश की स्थापना की थी। प्रवरसेन प्रथम इस वंश का सबसे प्रतापी शासक हुआ और जिसने चार अश्वमेघ और एक वाजपेयी यज्ञ का अनुष्ठान करवाया था। किसने? प्रवरसेन ने। प्रवरसेन प्रथम के पश्चात आप देखेंगे क्रमशः रुद्रसेन प्रथम, पृथ्वीसेन, रुद्रसेन द्वितीय, दिवाकर सेन और दामोदर सेन, प्रवरसेन, ये सभी शासक बने। दामोदर सेन इस वंश का अंतिम महान शासक था और इसने आप देखेंगे प्राकृत भाषा में सेतुबंध नामक काव्य की रचना की और नई राजधानी प्रवरपुर बनाई। पृथ्वी सेन द्वितीय प्रधान शाखा का अंतिम शासक था और जिसके बाद उसने उसका राज्य पश्चिम शाखा के हरिसेन के हाथों में चला गया था। वातापी के अगर चालुक्यों की बात करें, चालुक्य वंश की, तो 535 से लेकर सात सौ सत्तावन ईस्वी तक रहता है। छठी शताब्दी ईस्वी के मध्य से लेकर आठवीं शताब्दी ईस्वी के मध्य तक दक्षिण दक्षिणापथ पर चालुक्य वंश की जिस शाखा का अधिपत रहा है यानी शासन रहा है, उसे इतिहास में पूर्वकालीन पश्चिमी चालुक्य या फिर बादामी के चालुक्य के, के नाम से आप लोग जानते हैं। और इस वंश के प्रारंभिक दो शासकों का नाम जयसिंह और रण रणराग मिलता है, जो कदम शासकों की अधीनता में शासन करते थे। बादामी के चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन फर्स्ट को फर्स्ट था और उसने आप देखेंगे कदमों से मुक्त होकर वातापी में एक दुर्ग का निर्माण करवाया था। उसने उसको अपनी राजधानी भी बनाया था।
ये आप देखेंगे जय सिंह, फिर रण राग पुलकेशिन फर्स्ट, ये इसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ठीक है। कीर्ति वर्मन फर्स्ट, मंगलेश, पुलकेशिन द्वितीय, विक्रमादित्य फर्स्ट, विनयादित्य, और आप देखिए कि विजयादित्य, विक्रमादित्य सेकंड, कीर्ति वर्मन सेकंड, अंतिम शासक था ये कीर्ति वर्मन सेकंड। पुलकेशिन प्रथम के पश्चात आप देखेंगे कीर्ति वर्मन प्रथम शासक बनता और इसे वातापी का प्रथम निर्माता भी कहा जाता है, जिसने इस नगर को सुंदर भवनों और मूर्तियों से सुसज्जित करवाया था। पुलकेशिन द्वितीय ये छह सौ, छह सौ नौ से लेकर छह सौ चवालीस ईस्वी एडी तक रहता है। इस वंश का सर्वाधिक योग्य और शक्तिशाली शासक था पुलकेशिन द्वितीय, और इसने अपने चाचा मंगलेश की हत्या कर गद्दी पर प्राप्त की थी। और पुलकेशिन द्वितीय ने कदम्ब राज्य की स्वतंत्रता को पूरी तरह समाप्त कर उसे चालुक्य साम्राज्य में मिला लिया और उसने कोंकण के मौर्यों को पराजित कर एलिफेंटा द्वीप पर स्थित उनकी राजधानी धारापुरी पर अधिकार कर लिया था। और इसने आप देखेंगे हर्ष को पराजित किया और परिणाम स्वरूप नर्मदा नदी दोनों राज्यों की सीमा रेखा निर्धारित हो गई। पुलकेशिन द्वितीय के काल में ही पल्लव चालुक्य संघर्ष प्रारंभ होता है और जिसमें पुलकेशिन युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया था। क्या मारा गया था। फिर आप देखेंगे आगे आपको देखने को मिलेगा इसमें पुलकेशिन द्वितीय ने अपना एक दूत मंडल ईरानी शासक खुसरो द्वितीय के दरबार में भेजा था। हैनसांग भी उसके दरबार में आया में गया था और पुलकेशिन द्वितीय के पश्चात विक्रमादित्य प्रथम शासक बनता है। इसने चोल, पांडव, केरल और पल्लवों को परास्त कर कांची पर अधिकार कर लिया था। इसके बाद आप देखेंगे विनयादित्य और विजयादित्य शासक बने। विक्रमादित्य, विक्रमादित्य फर्स्ट ने गंग नरेशों की सहायता से कांची को तीन बार परा हस्तगत किया था और इसी के शासनकाल में दक्षिण में अरबों का आक्रमण हुआ था और जिनका सफलता पूर्वक प्रतिरोध, प्रतिरोध किया गया। और कीर्ति वर्मन द्वितीय इस वंश का अंतिम शासक हुआ। इस समय तक चालुक्य पल्लव संघर्ष ने चालुक्यों की शक्ति को कमजोर कर दिया था और फलस्वरूप चालुक्यों के सामंत राष्ट्रकूटों ने इन्हें अपदस्थ कर अपना आधिपत्य एक तरह से स्थापित कर लिया था, यानी कि अपने इन्हें कमजोर कर दिया और इन्हें वहां से हटा दिया उस शासक व्यवस्था से। फिर आप अगर आप चालुक्य युगीन संस्कृति की बात करें, कल्चर की बात करें, तो छठी शताब्दी से बारहवीं शताब्दी के मध्य चालुक्यों की विभिन्न शाखाओं ने दक्षिण भारत के एक बड़े भूभाग पर शासन किया और ये धर्मनिष्ठ हिंदू थे और जिन्होंने धर्मशास्त्र के अनुसार शासन किया। शासन का स्वरूप राजतंत्रात्मक था और तथा राजपद प्रया वंशानुगत होता था और इस काल में रानियों का भी प्रशासन में महत्वपूर्ण स्थान था। और चालुक्य लेखों में यद्यपि मंत्रिपरिषद का तो उल्लेख नहीं मिलता, फिर भी लेखों ने अनेक केंद्रीय पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं। शासन की सबसे छोटी इकाई आप देखेंगे ग्राम थी, जो ग्रामुंड नामक पदाधिकारी के द्वारा संचालित होते थे और इस समय स्थानीय संस्थाओं के शासन में सरकारी हस्तक्षेप बहुत बढ़ गया था।
फिर आप देखेंगे चालुक्य कालीन लेखों में कर प्रणाली के भी संकेत मिलते हैं, जिसमें आप देखेंगे पुलकेशिन द्वितीय के हैदराबाद दानपत्र में विभिन्न प्रकार के करों का उल्लेख भी मिलता है। चालुक्य शासक ब्राह्मण धर्मानुयायी थे और उनके कुल देवता विष्णु और पारिवारिक चिन्ह वराह था। चालुक्य काल में भाषा एवं साहित्य के क्षेत्र में महत्वपूर्ण प्रगति हुई। चालुक्य लेखों में संस्कृत भाषा का प्रयोग मिलता है। ऐहोल तथा महाकूट लेख से क्रमशः अलंकृत और पद्य और गद्य के विकसित होने का भी प्रमाण मिलता है। प्रसिद्ध न्यायविद एवं याज्ञवल्क्य के टीकाकार कोंकण के शिलाहार वंशीय राजा अप, अपरार्क भी इसी युग में हुए थे। और ये आप देखेंगे रचनाकार हो गए, उनकी पुस्तक हो गई। इन्हें भी देखिए, इनकी रचनाओं को भी याद रखा करिए, पुस्तकों को भी, कि कई बार पूछ लेता है। गंगराज दुर्भिनीति, शब्दावतार, उदयदेव जयनिंद व्याकरण, सोमदेव सूरी, यास्ति तिलक चंपू और नीति वाक्मृतम। ठीक है, चालुक्यों के बाद का चालुक्यों के काल में कला तथा स्थापत्य के क्षेत्र में भी उल्लेखनीय प्रगति हुई। चालुक्य मंदिरों के उत्कृष्ट नमूने बादामी, ऐहोल, पदक्कल से प्राप्त होते हैं। बादामी में आप देखेंगे पाषाण को काटकर चार स्तंभ युक्त मंडप बनाए गए, जिनमें से तीन हिंदू धर्म से और एक आपको देखने को मिलेगा जैन धर्म से संबंधित था। यहाँ त्रिमूर्ति के विशाल मंदिर भी मिले हैं। बादामी का विष्णु गुहा मंदिर तथा विजयेश्वर मंदिर आदि आदि महत्वपूर्ण है। ऐहोल को तो मंदिरों का नगर भी कहा जाता है, जहां से कम से कम आप देखेंगे सत्तर मंदिरों के अवशेष प्राप्त होते हैं। ऐहोल के अधिकांश मंदिर विष्णु और शिव के थे और यहाँ के हिंदू मंदिरों में सबसे सुंदर सूर्य का एक मंदिर लाड़ खां है। और इसी प्रकार आप देखेंगे पदक्कल में भी चालुक्य मंदिरों के सुंदर नमूने मिलते हैं। पदक्कल में मुख्य रूप से आप देखेंगे दस मंदिरों का साक्ष्य भी मिलता है, और जिसमें चार नागर शैली में के और आप देखेंगे छह आपके द्रविड़ शैली में निर्मित थे। नगर शैली का उत्कृष्ट मंदिर पापनाथ का मंदिर और द्रविड़ शैली का लोक महादेवी द्वारा निर्मित विरूपाक्ष का मंदिर। बादामी तथा ऐहोल की गुफा में जैन तीर्थकरों की भी मूर्तियां प्राप्त होती हैं। चालुक्य काल में बौद्ध एवं जैन धर्म का भी विकास हुआ और जो उनकी धार्मिक सहिष्णुता का भी घोतक था। ठीक है, फिर आप देखेंगे पल्लव वंश आता है और इसका समय रहता है 250 से 980 ईस्वी तक, एडी तक। कांची के पल्लवों के विषय में प्रारंभिक जानकारी आपको हरिसेन की प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। और पल्लव अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित करने से पूर्व सातवाहनों के सामंत थे। इनके प्रारंभिक अभिलेख प्राकृत भाषा में मिलते हैं, लेकिन कालांतर में संस्कृत भाषा का प्रयोग किया जाने लगा और प्राकृत भाषा के ताम्रलेखों से पता चलता है कि इस वंश का आदि पुरुष सिंह वर्मा था और शिव स्कंद वर्मा प्रारंभिक पल्लव नरेशों में सबसे महान शासक हुआ, जिसने अपनी राजधानी कांचीपुरम को बनाया। और कांची के पल्लव वंश के चौथे शासक का नाम विष्णु गोप मिलता है और जिसे समुद्रगुप्त ने पराजित किया था। गुप्त साम्राज्य के बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में पढ़े हो आप लोग पीछे।
ज्योति ज्योति मठ उत्तर ये बद्री धाम, सरंगठी मठ दक्षिण में, शारदा पीठ द्वारका पश्चिम में, गोवर्धन पीठ जगन्नाथपुरी में। कांची के पल्लव राजवंश का वास्तविक संस्थापक सिंहवर्मन था और जिसने आप देखेंगे 550 से 575 तक शासन किया। और लेकिन कांची के महान शासकों की परंपरा सिंहवर्मन के पुत्र सिंह विष्णु से प्रारंभ होती है। और पल्लव काल में संस्कृत तथा तमिल भाषा में अनेक ग्रंथों की रचना की गई है। बौद्ध ग्रंथ महावंश से पल्लवों के प्रारंभिक शासकों की और उनकी तिथि निर्धारण में सहायता मिलती है। चीनी यात्री ह्वेनसांग नरसिंह वर्मन फर्स्ट के काल में कांची आया था और आप देखेंगे कि उसने यहाँ पर अनेक बौद्ध मठों और रहने वाले भिक्षुओं का भी उल्लेख किया था। फिर आप देखेंगे सिंह विष्णु के समय से पल्लव इतिहास का एक नया अध्याय प्रारंभ होता है और इसने चोलों को परास्त कर चोलम चोल मंडलम पर अधिकार कर लिया और इसके दरबार में भारवी निवास करते थे और इसने विष्णु के समान सम्मान में मामल्लपुरम में आदि वराह का गुहा मंदिर बनवाया था। महेंद्र वर्मन प्रथम और सिंह विष्णु का पुत्र एवं एक महान शासक था और उसके समय में पल्लव साम्राज्य में न केवल राजनीतिक दृष्टि से वरन सांस्कृतिक दृष्टि से भी चरम चर, चरम उत्कर्ष पर था। और पल्लव चालुक्य संघर्ष की शुरुआती इसी के समय होती है जिसमें पुलकेशिन द्वितीय ने इसे पराजित किया था और इसे मत विलास प्रहसन और भगवत वद जो कियम नामक ग्रंथों की रचना भी की थी इसने। और नरसिंह वर्मन फर्स्ट महामल्ल इस वंश का सबसे महान शासक हुआ और इसने चालुक्य पुलकेशिन द्वितीय को पराजित किया था। इसे महामल्ल भी कहते थे। फिर आप देखें कि नरसिंह वर्मन द्वितीय एक साम्राज्यवादी शासक होने के साथ साथ महान निर्माता एवं कला व संस्कृति का महान संपोषक भी था। इन्होंने एक नई शैली का विकास किया था जिसे मामल्ल शैली कहा जाता है। किसने? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। और इन्होंने एक नई शैली का विकास किया जिसे मामल्ल शैली कहते हैं। इसका प्रधान केंद्र महाबलीपुरम था। नरसिंह वर्मन द्वितीय राजा सिंह भी कह, राज सिंह भी इसे कहते थे। किस समय में पल्लव चालुक्य संघर्ष रुका रहा जिसके कारण उसके उसके उसने अपना अधिकार अधिकतम समय साहित्य कला के क्षेत्र में दिया और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे वास्तुकला के क्षेत्र में राज सिंह शैली का विकास हुआ। इसके दरबार में दंडिन निवास करता था और इसने अपना एक दूत मंडल व्यापार व्यापार वाणिज्य वाणिज्य के विकास हेतु चीन भी भेजा था। आप जो पड़ोसी देखते हैं ना चाइना, इसी की बात हो रही है। नरसिंह वर्मन द्वितीय के बाद आप देखेंगे क्रमशः परमेश्वर वर्मन द्वितीय, नंदी वर्मन द्वितीय, दंती वर्मन, नंदी वर्मन तृतीय, नृपतुंग वर्मन और अपराजित वर्मन शासक बने।
कंप वर्मन इस वंश का आखिरी शासक था जिसने अपने राज्य को चोल शासकों से बचाने का असफल प्रयास किया और अंत यानी कि अंत में पल्लव राज्य चोल राज्य में मिला गया था। अगर पल्लव के या पल्लवों के समय की अगर संस्कृति को देखना है तो कांची के पल्लव ब्राह्मण धर्म अनुयायी थे, यानी कि ब्राह्मण धर्म को मानने वाले थे, और शासन का स्वरूप राजतंत्रात्मक था और राजपद पूर्णता वंशानुगत होता था, यानी कि बाप के बाद बेटा, बेटे के बाद बेटा, समझ रहे हैं आप लोग। राज्य की राजा की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी जिसे रहस्य दिक दास कहते थे। क्या कहते थे? रहस्य दिक दास कहा जाता था। पल्लव राज्य विभिन्न राष्ट्रीय या मंडल या कोट्टम, नाडु तथा ग्रामों में विभक्त था। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई नाडु या ग्राम होती थी, जहां का प्रशासन ग्राम के या मुटक नामक अधिकारी द्वारा संचालित होता था। ग्राम सभा की बैठक एक विशाल वृक्ष के नीचे होती थी जिसे मनरम कहा जाता था। आप समझ रहे हैं, पहले भी हमारे गांव अपने जो क्षेत्र है हमारा अपना साबका, देखिए उसमें भी जो ग्राम पंचायती की बैठकें होती थी ना, वो आप देखते होंगे कि बरगद के वृक्ष, इस तरह के जो बड़े बड़े वृक्ष होते थे उनके नीचे हुआ करती थी। मैंने देखा है कि कई जगह आपने देखा होगा कि स्कूल नहीं होते थे और क्या रहता था कि आपका एक काम होता था, क्लासें लगती थी बरगद के वृक्ष के नीचे, नीम के वृक्ष के नीचे, और कई स्कूल कई गांव में हमने देखा है इस तरह की व्यवस्था। और पल्लवों ने अपनी सुगठित जल सेना की सहायता से सुदूर पूर्व, दक्षिण पूर्व एशिया के देशों के साथ राजनीतिक और सांस्कृतिक संबंध भी स्थापित किए। पल्लव राज्यों में सभी धर्मों की को स्वतंत्रता प्राप्त थी। बौद्ध धर्म उन्नत अवस्था में था, जिसकी पुष्टि हैनसांग के विवरण से होती है। शैव नायार तथा वैष्णव अलवार संतों ने धीरे धीरे बौद्ध एवं जैन धर्म को तमिल देश से उखाड़ फेंका था और इस प्रकार दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन के फलस्वरूप मूर्ति पूजा, अवतारवाद, यज्ञ कर्मकांड आदि का व्यापक प्रचार प्रसार हुआ। इस काल के सभी संत यज्ञपी ब्राह्मण थे, परंतु वह जाति पाति के विरोधी थे। इन्होंने मुख्य रूप से भजन, कीर्तन, उपदेशों के माध्यम से जन सामान्य में शैव धर्म का प्रचार प्रसार किया। अलवार संतों की मान्यता थी कि समस्त संसार ईश्वर का शरीर है और इसलिए वास्तविक आनंद उसकी सेवा करने में है। और आठवीं शताब्दी में शंकराचार्य का आविर्भाव हुआ, जिन्होंने समस्त भारत को एक सूत्र में बांधने के लिए भारत के चार कोनों में चार मठों की स्थापना की थी। और पल्लव नरेशों का शासनकाल प्राकृत, संस्कृत और तमिल भाषा की उन्नति का काल था। पल्लव नरेश स्वयं उच्चकोटि के विद्वान और विद्वानों के संपोषक थे। महेंद्र वर्मन ने आप देखेंगे मत विलास प्रहसन की रचना की, जिसमें तंत्रयान की आलोचना की गई। भारवी तथा दंडिन पल्लव राज दरबार में निवास करते थे। पल्लव शासकों के अधिकांश लेख विशुद्ध संस्कृत में थे, लेकिन प्रारंभिक लेखों की रचना प्राकृत भाषा में मिलती है। पल्लवों की राजधानी कांची विद्या का प्रमुख केंद्र था।
फिर आप देखेंगे पल्लवकालीन कला का सर्वोत्तम स्वरूप मंदिर स्थापत्य में देखा जा सकता है। दक्षिण भारत में पल्लवों ने मंदिर निर्माण की द्रविड़ शैली का भी विकास किया था और इससे भी बड़ा योगदान योगदान यह रहा कि सर्वप्रथम पल्लव नरेशों ने भी वास्तुकला को काष्ठ कला और कंदरा कला के प्रभाव से मुक्त करने का प्रयास किया था। पल्लवों के संपूर्ण मंदिर स्थापत्य कला को प्रमुख पल्लव राजाओं के नाम पर नाम पर चार शैलियों में विभक्त किया गया था, ये भी याद रखिएगा। महेंद्र वर्मन शैली, इनके राजाओं के नाम पर ही आप देखिए शैलियों का एक तरह से निर्माण हो गया, गठन हो गया। कठोर पत्थरों को काटकर गुहा मंदिरों का निर्माण, जिसे मंडप कहा जाता है। मंडप साधारण स्तंभ युक्त बरामदे होते थे जो बौद्ध चैत्य चैत्य से प्रभावित लगते थे। महेंद्र विष्णु मंडप, लक्षितायान मंडप, पल्लवरम का पंच पांडव मंडप, त्रिमूर्ति मंडप, महाबलीपुरम को कोटकिल मंडप। और आप देखेंगे कि इनमें मामल्ल शैली नरसिंह वर्मन प्रथम के काल में विकसित हुई है और मुख्य रूप से दो प्रकार के स्मारकों का निर्माण, अलंकृत मंडप, एकास्त्र मंदिर अथवा रथ मंदिर, सभी स्मारक महाबलीपुरम में विद्यमान है। मंडपों में आप देखेंगे वराह मंडप सर्वोत्कृष्ट है, धर्मराज मंडप, महेश्वर मंडप, कृष्ण मंडप, पंच पांडव मंडप, महे महिसर्वनी मंडप, रामानुज मंडप, पंचायतन शिव मंडप आदि थे। पर्वतों को काटकर बनाए गए एकाश्म रथों रथ मंदिरों को सप्त पैगोड़ा कहा जाता है, जिनकी कुल संख्या आठ है। ठीक है, और इसमें द्रौपदी रथ, धर्मराज रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, सहदेव रथ, गणेश रथ, पिंडारी रथ और वलय कुरीट रथ प्रमुख हैं। द्रौपदी रथ को सप्त पैगोड़ा में सम्मिलित नहीं करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। द्रौपदी रथ को छोड़कर शेष सभी बौद्ध क्षेत्रों के आधार पर निर्मित हैं। द्रौपदी रथ सबसे छोटा एवं अलंकरण विहीन है, जबकि धर्मराज रथ सबसे महत्वपूर्ण और आकर्षक भी है। महाभारत आपने देखी होगी तो आप सभी जानते हैं ना, ये आपके सामने दिख रहे होंगे मामल्लपुरम स्थित रथ हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे राज सिंह राज सिंह शैली नरसिंह वर्मन द्वितीय के काल में ये विकसित होती है और उन्हीं के नाम पर रख दी जाती है। गुहा मंदिरों के स्थान पर पत्थर तथा ईंटों की सहायता से इमारतें इमारती मंदिरों का निर्माण होता है। इस शैली के मूल के मूलतः छह मंदिरों का निर्माण। महाबलीपुरम का तटीय शिव मंदिर, ईश्वर मंदिर, मुकुंद मंदिर, कांची का कैलाशनाथ मंदिर, वैकुंठ पेरुमल मंदिर, पन मलाई का मंदिर, उत्तरी अर्काट। सबसे प्राचीनतम महामल्लपुरम का सूर्य मंदिर है। कांची का कैलाश मंदिर इस शैली का चरमोत्कर्ष है। वैकुंठ पेरुमाल पेरुमाल मंदिर में पल्लव वास्तुकला के सभी तत्व एक साथ मिलते हैं आपको।
महाबली महाबल महा मामल्लपुरम में समुद्र तट स्थित मंदिर दिखाई दे रहा है आपको। आप सोचिए कि उस समय, आज के समय में तो आप देखते हैं कि तरह तरह की तकनीक है, लेकिन उस समय भी आप देखिए कि हमारे जो भी पूर्वज रहे होंगे, उस समय के लोग रहे होंगे, आप सोचिए वो भी बड़े तकनीशियन होंगे। सोच रहे हैं इस तरह के मंदिर निर्माण कर रहे हैं, आज के इंजीनियर नहीं कर पाएंगे ऐसे। और आज आप देखते हैं कि कोई मकान बनाते हैं तो बहुत से बहुत पचास साल सौ साल चल पाता है, और आज सोचिए कि ये मंदिर तब से अभी तक ज्यों के त्यों खड़े हुए हैं। समझ रहे हैं, बहुत बड़ी बात होती है। आज के उस समय के आप लोग पुलों को देखिए, आपके क्षेत्र में पुराने पुल होंगे आपके एरिया में, उन पुलों को देख लीजिए और आज के पुलों को देख लीजिए। आज के पुल हैं वो कुछ ही सालों में ढह जाते हैं, लेकिन उस समय के पुल आप देखते हैं कितने मजबूती तरीके से खड़े रहते थे। तो यही है अपराजित शैली। अधिकांश छोटे मंदिरों का निर्माण हुआ है इसके तहत। कांची का मुक्तेश्वर मंदिर, मातंगेश्वर मंदिर और गढ़म का बड़मंडलेश्वर मंदिर, तेरु तेन्य का विराटेश्वर मंदिर, गुड्डी मल्ल मल्लम का परशुरामेश्वर मंदिर। इसके बाद के मंदिर चोल शैली से प्रभावित होंगे। अब द्रविड़ शैली की बात कर लेते हैं। नागर शैली, ये आप सभी बेसर शैली, इनके बारे में आप लोग जरूर पढ़े होंगे और ऐसे याद रखिए, इन्हें इनसे क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है आपका। द्रविड़ शैली का विकास तमिल प्रदेश में हुआ और इस शैली की स्थापना पल्लव शासकों के काल में हुई थी। आधार से लेकर सिर तक द्रविड़ शैली के मंदिरों का आकार अष्टभुजाकार है और इस शैली के मंदिर आयताकार और शिखर पैरामिड के आकार का होता है। गर्भगृह के चारों ओर वर्गाकार छत से ढका हुआ बाड़ा होता है, जिसे आप लोग दक्षिणापथ कहते हैं। पांडव तथा चोल काल में इन मंदिरों के साथ स्तंभ युक्त मंडप, गलियारे तथा विशाल गोपुरम मंदिर का प्रवेश द्वार भी जोड़ दिए गए। द्रविड़ कला शैली में निर्मित मंदिरों में कैलाशनाथ मंदिर और तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर सर्वोत्कृष्ट है। फिर आप देखेंगे नागर शैली। नागर शैली उत्तरी भारत में हिमालय से विंध्य प्रदेश तक विस्तृत है। नागर शैली के मंदिर चतुष्कोणीय होते हैं। नागर शैली के मंदिर के शिखरों से खड़ी रेखा को की प्रधानता होने के कारण इसे रेखीय शिखर भी कहते हैं। वर्गाकार तथा ऊपर की ओर वक्र होते हुए शिखर इन मंदिरों की विशेषता है। उड़ीसा के मंदिर शुद्ध नागर शैली का प्रतिनिधित्व करते हैं। लिंगराज मंदिर, पुरी का जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर, खजुराहो के मंदिर, दिलवाड़ा का जैन मंदिर नागर शैली के सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है ये सभी, तो इन्हें भी याद रखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग चोल साम्राज्य के बारे में। चोल साम्राज्य की जानकारी के साहित्यिक स्रोत प्रमुख हैं। संगम साहित्य, प्रारंभिक चोल, इसके बारे में इससे जानकारी लगती है। सेक्किलार का पेरी पेरियपुरानाम, ए जयगोंदार की कलिंग कलिंग तुर्फर्णी, वसुमित्र के वीर सोलियम, बौद्ध ग्रंथ महावंश। अभिलेखीय साक्ष्य में अगर देखें तो लेडन दानपत्र, तंजौर मंदिर अभिलेख, तिरुवलंगाडु अभिलेख और साथ ही चीनी चीनी स्रोत, चीनी यात्री चाऊ जू कुआ आदि के विवरण से इस समय के बारे में जानकारी आप लोग लेते रहते हैं, लेते रहते हैं या नहीं लेते रहते हैं। अगर हम लोग राजनीतिक इतिहास की इनकी देखें तो प्रारंभिक चोल साम्राज्य की जानकारी संगम साहित्य से प्राप्त होती है। नौवीं सदी के मध्य में चोल सत्ता का पुनरुत्थान हुआ और चोल प्रारंभ में पल्लवों की सामंत थे। चोल साम्राज्य की स्थापना विजयालय ने की थी। किसकी? चोल साम्राज्य की। और पल्लवों का उरेयूर में सामंत था और 850 ईस्वी में इसने तंजौर की विजय की थी। उसने नर केसरी की उपाधि भी ग्रहण की थी। इसे चोल साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक भी कहा जाता है। फिर आप देखेंगे आदित्य प्रथम, ये आठ सौ आठ सौ अस्सी से लेकर 907, और इसने चोलों को पूर्ण रूप से स्वतंत्र घोषित किया था। यह कार्य इसने पल्लव शासक अपराजित बर्मन की हत्या करके किया था। इसने इस उपलक्ष्य में को, को दंडराम की उपाधि भी ग्रहण की थी। फिर आप देखेंगे परांतक प्रथम 907 से लेकर नौ सौ तिरपन चोल वंश के वास्तविक सत्ता की स्थापना की और मदुरा के पांडव राजा को हराया और मदुरे कौंड की उपाधि धारण की। उन 915 में बेलूर के युद्ध में पांडव एवं श्रीलंका की संयुक्त सेनाओं को पराजित किया गया था। परांतक प्रथम की मृत्यु के पश्चात आप देखेंगे 30 वर्षों में तीन शासक शासकों गंडरादित्य और परांतक द्वितीय, सुंदर चोल और उत्तम चोल का शासन हुआ। फिर आप देखेंगे कि अरमो अरमौली वर्मन राजराज प्रथम, इसने चेरों की सेना को कैडलूर की युद्ध में परास्त किया था, यानी कि पराजित किया था। केरल तथा पांडव पांडव पर आक्रमण के पश्चात इसने श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम को युद्ध में पराजित किया था और इसने अनुराधापुर के स्थान पर पोलनरुआ को अपनी राजधानी बनाया था। इसने कलिंग सहित लक्षद्वीप एवं मालदीव पर भी विजय प्राप्त की थी। एक हजार ईस्वी में उसने भूमि का सर्वेक्षण करवाया था और साम्राज्य में स्थानीय स्वशासन को प्रोत्साहित भी किया था। इसने तंजौर में प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर या राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण भी करवाया था। इसके समय में श्री विजय के शैलेंद्र शासक श्री मार विजय तुंग वर्मन को नागपट्टनम में बौद्ध विहार के निर्माण की भी अनुमति दी थी। इसके काल में एक दूत मंडल चीन भी गया था। इसने मुम्मे डी चोल देव, जयगोंड चोल, चोल मार्तंड और शिवपाद शेखर आदि उपाधियां भी ग्रहण की थी। फिर आप देखेंगे राजेंद्र प्रथम आता है और ये दस सौ बारह से लेकर दस सौ चवालीस तक रहता है। राजराज का पुत्र था ये और अपने शासन के पांचवें वर्ष संपूर्ण श्रीलंका को इसने जीता था और महेंद्र पंचम को बंदी बनाकर चोल राज्य भेज दिया था। इसने अरब सागर स्थित सदी मंतीव नामक द्वीप पर भी अधिकार किया था। पांडवों एवं चेरों के राज्यों पर भी अधिकार कर लिया था और अपने पुत्र राजा राजाधिराज को पांड्य प्रदेश का वायसराय महामंडलेश्वर बनाया। उसे चोल पांड की उपाधि दी थी।
इसने बंगाल के शासक को पराजित किया। इसे गंगा घाटी अभियान की सफलता पर गंगे कोंड चोल की उपाधि धारण की थी। इस उपलक्ष्य में गंगे कोंड चोलपुरम नामक नई राजधानी की स्थापना की थी और इसकी सबसे महत्वपूर्ण विजय काडारम है कि श्री विजय साम्राज्य के विरुद्ध सफल सैनिक अभियान था और श्री विजय साम्राज्य में मलाया प्रायद्वीप, सुमात्रा, जावा और निकटवर्ती द्वीप द्वीप सम्मिलित थे और इसके तिरुवलंगाडु एवं करा करंदाई अभिलेखों में इसकी उपलब्धियों का भी वर्णन मिलता है, जिसने क्या क्या उपलब्धियां हासिल की हुई थी। और इसने दक्षिण भारत में वैदिक शिक्षा और दर्शन के लिए विशाल विद्यालय की भी स्थापना करवाई थी। फिर आप देखेंगे राजाधिराज प्रथम होता है, ये दस सौ चवालीस से दो सौ बावन तक रहता है एडी में। इसने चेर पांडव और लंका के संघ को तोड़ने में सफलता प्राप्त की थी। कल्याणी विजय के उपलक्ष्य में कल्याण नगर में अपना राज्याभिषेक भी कराकर विजय राजेंद्र की उपाधि धारण की थी इसने। इसने अपनी विजयों के उपलक्ष्य में अश्वमेध यज्ञ भी करवाया था। चालुक्य नरेश सोमेश्वर के साथ कोप्पम कोप्पम के युद्ध में राजा धीराज को मारा, राजा धीराज मारा गया था। एक बात और याद रखिए, कई बार आपका वनडे वनडे एग्जाम में इनकी उपाधियां भी पूछ लेता है, तो एक एक पॉइंट मुझे लगता है कि अपने दिमाग में सेट रखिएगा। फिर राजेंद्र द्वितीय होता है, दस सौ बावन से दस सौ चौसठ ईस्वी तक रहता है। राजा धीराज का अनुज और कोप्पम के युद्ध में राजा धीराज की हत्या के बावजूद इसे युद्ध में उसने कल्याणी के चालुक्य को पराजित करके युद्ध युद्ध क्षेत्र में ही अपना राज्याभिषेक किया। और दस सौ बासठ में चोल सेनाओं द्वारा कोडम संगम संगमम के युद्ध में चालुक्यों को पराजित किया था। वीर राजेंद्र ये दस सौ चौसठ से लेकर दस सौ सत्तर तक रहता है। पश्चिमी चालुक्य नरेश सोमेश्वर ने कोडम संगमम में चोलों को पुनः युद्ध के लिए ललकारा, किंतु असाध्य रोग के कारण वह स्वयं युद्ध में उपस्थित न हो सका और अपने अपमान रोग से ग्रस्त होकर उसने तुंगभद्रा में डूबकर आत्महत्या कर ली थी वीर राजेंद्र। ठीक है, और इसी घटना की स्मृति में वीर राजेंद्र ने तुंगभद्रा के तट पर एक विजय स्तंभ की स्थापना की थी और आप देखेंगे राज केसरी की उपाधि भी धारण की थी। तो ये भी तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। फिर आप कुलोतुंग प्रथम ये सत्रह सौ दस सौ सत्तर से लेकर ग्यारह सौ बीस तक रहते हैं। पूर्वी चालुक्य वंशीय राजेंद्र द्वितीय कुलोतुंग प्रथम के नाम से चोल साम्राज्य का सम्राट बना। वह चोल शासक राजेंद्र प्रथम का प्रपुत्र था और कुलोतुंग प्रथम के साथ ही चोल चालुक्य वंश की शुरुआत होती है। और कुलोतुंग प्रथम के शासनकाल में पश्चिमी चालुक्यों की ओर से चोलों का विरोध विक्रमादित्य षष्ठ ने किया और किंतु उसे युद्ध में पराजित होना पड़ा। और इसने भूमि का पुनः सर्वेक्षण भी करवाया था। इसने चुंगियों और तटकरों को समाप्त कर दिया था, जिसकी वजह से उसे गुड मत मृत वित्त चोल करों को हटाने वाला की उपाधि दी गई थी। और इसकी उपाधियां कट्टे कौंड चोलम और मलेन मले नडुकोंड चोलम की उपाधि ही उल्लेख मिलता है। दक्षिण भारत में देखिए इसी तरह के नाम मिलेंगे। चीनी स्रोतों के अनुसार 1077 में कुलोतुंग ने बानवे व्यक्तियों का दूतमंडल भेजा था और इसने और इसने इसे अपने शासन के अंतिम वर्ष में दो बार कलिंग से युद्ध करना पड़ा था। मलय प्रायद्वीप के साथ चोलों में के सुदृढ़ व्यापारिक सांस्कृतिक संबंध इसके काल में ही बने। फिर आप देखेंगे विक्रम चोल, इसने चिदम्बरम स्थित नटराज मंदिर और का पुनरुद्धार करवाया था और मंदिरों आदि को अपार दान भी दिया था। विक्रम चोल धार्मिक दृष्टि से बड़ा ही असहिष्णु था और उसने गोविंदराज मंदिर की प्राचीन वैष्णव मूर्ति को समुद्र में फेंकवा दिया था। इसने त्याग समुद्र की त्रयाग समुद्र की उपाधि धारण की थी। कुलोतुंग तृतीय चोल वंश का अंतिम महान शासक था और किंतु इस वंश का अंतिम शासक शासक कौन हुआ? राजेंद्र तृतीय। राजेंद्र तृतीय। कुलोतुंग तृतीय ने कुंभकोणम के निकट तिरुभवन में कंपे कंपेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। तो याद रखिएगा। अब चोल प्रशासन की अगर हम लोग बात करें तो आवश्यक अभिलेख साक्ष्यों के अभाव एवं क्षेत्रीय विभिन्नता के का, कारण स्वरूप कारण स्वरूप के संबंध में मतभेद है। इसके स्वरूप में संबंध में विभिन्न दृष्टिकोण यथा केंद्रीकृत प्रशासन, खंडित राज्य और धर्मतंत्रीय धर्मतंत्रीय राज्य, सैनिक राज्य आदि प्रचलित हैं। और ऐसा माना जाता है कि चोल प्रशासन यद्यपि मूल रूप से मूल रूप में भले सामंती रहा हो, किंतु राज राजा तथा राजेंद्र प्रथम जैसे शक्तिशाली एवं महत्वाकांक्षी शासकों ने यथासंभव सामंती तत्वों पर नियंत्रण बनाए रखा। यह शासन व्यवस्था में केंद्रीय के केंद्रीय के साथ साथ बहुत अधिक मात्रा में स्थानीय स्वायत्तता भी थी। ऐसा संतुलन चोल राज्य व्यवस्था में ही दिखता है। केंद्रीय प्रशासन का प्रमुख राजा होता था और वह बड़ी बड़ी उपाधियां जैसे चक्रवर्तीगत तथा त्रिलोक सम्राट आदि धारण धारण करता था। ज्येष्ठता के आधार पर आप देखेंगे उत्तराधिकार का प्रचलन था। उच्च श्रेणी के अधिकारियों को पेरुंदनम तथा निम्न श्रेणी के अधिकारियों को आप देखेंगे सिरो सिरोदनम कहा जाता था। और मंत्री परिषद की स्पष्ट सूचना नहीं मिलती है। चोल अभिलेख में ओडन कुट्टम नामक अधिकारियों का भी जिक्र होता है, जो राजा के आदेश पर पिति हस्ताक्षर करता था और राजकीय आदेश कच्चा मसौदा ओले नामक अधिकारी बनाता था। प्रमुख केंद्रीय अधिकारी ओले नायकम ए प्रधान सचिव, तिरु तिरुंदनम ए प्रधान सचिव, विडयाधिकारीन एक कार्य पेक्षा अधिकारी हुआ करता था। साम्राज्य का विभाजन प्रांतों में किया गया था और जिसे मंडलम कहते थे, और इसका प्रशासक वायसराय होता था, जिस पर प्राय राजकुमारों की नियुक्ति या फिर वरिष्ठ अधिकारियों की नियुक्ति होती थी। वायसरायों की वायसरायों की अपनी सेना तथा न्यायालय भी होता था। कालांतर में पद वंशानुगत होने पर साम्राज्य की शक्ति को आघात लगा। मंडलों का विभाजन कोट्टम अथवा वल वलनाडु वर्तमान में कमिश्नरी में होता था और वलनाडु के नीचे नाडु हुआ था, होता था। नाडु की सभा को नट्टार कहा जाता था। इसमें नट्टार में सभी गांवों एवं नगरों के प्रतिनिधि होते थे, जिनका मुख्य कार्य भू राजस्व प्रबंधक था। नाडु के नीचे गांव समूह होते थे, जिन्हें कुर्रम कहा जाता था। ग्राम स्वयं में एक स्वायत्त प्रशासनिक इकाई था।
चोल स्थानीय स्वशासन की बात करें तो चोल प्रशासन की सबसे उल्लेखनीय उल्लेखनीय विशेषता स्वायत्तशासी ग्रामीण संस्थाओं के परिचालन में परिलक्षित होती है। परांतक प्रथम के उत्तर मेरूर अभिलेख से चोलकालीन स्थानीय ग्राम प्रशासन के संबंध में जानकारी मिलती है। वस्तुतः पल्लव पांडवों की ग्रामीण स्वायत्तता का अति विकसित रूप चोलकालीन स्थानीय ग्राम शासन में दिखाई देता है। ग्राम प्रशासन ग्रामवासियों द्वारा चलाया जाता था। ग्रामीण प्रशासन का संचालन ग्राम समूह और ग्राम सभाओं के द्वारा संचालित किया जाता था। और फिर आप देखें ग्राम समूह की बात करें तो यह ग्राम समूह सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक आधार पर वर्गीकृत किए जाते थे। उनका अधिकार क्षेत्र किसी कार्य विशेष तक ही सीमित होता था। धार्मिक आधार पर गठित समूह मूल पेरुदियार था, जिसका मुख्य कार्य मंदिरों का प्रबंधन करना था। आर्थिक आधार पर आप देखें गठित समूह वलंगियार और मणिग्रामम था। सामाजिक समूह में सोनार, लोहार, बड़ई जैसे समूह शामिल होते थे। ठीक है, फिर ग्राम सभाएँ, चोल अभिलेख में मोटे तौर पर तीन प्रकार की ग्राम सभाओं का उल्लेख मिलता है। उर सभा या फिर महासभा और नगरम। उर सामान्य लोगों की सभा होती थी, सभी ग्रामवासी पुरुष इसके सदस्य होते थे। उर की कार्य समिति को ओलुंगुडम गुणम कहा जाता था और उर का मुख्य कार्य सार्वजनिक हित के लिए तालाब अथवा वाटिका हेतु ग्राम भूमि का अधिग्रहण करना, कर वसूल करना इसका काम होता था। सभा या महासभा मूल रूप से अग्रहारों तथा ब्राह्मणों बस्तियों की संस्था थी। ऐसे गांवों को ब्रह्मादेव देव भी कहा जाता था। सभा को पेरो पेरूर गुरी तथा इसके सदस्यों को पेरू पेरुमकल कहा जाता था और सभा अपनी समितियों के माध्यम से कार्य करती थी। समिति के सदस्यों का निर्वाचन किया जाता था। इस निर्वाचन हेतु प्रत्येक गांव को तीस वार्डों में बांटा गया और प्रत्येक वार्ड के लिए निम्न अर्हता रखने वाले व्यक्तियों का निर्वाचन किया जाता था। फिर आप देखेंगे समिति के निर्वाचन हेतु अर्हताएं, गांव का स्थायी निवासी होनी चाहिए, आयु इसकी पैंतीस से सत्तर वर्ष होनी चाहिए, कम से कम एक चार एक चार विभाग वैली भूमि का स्वामी होना चाहिए और अपनी भूमि पर उसका भवन होना चाहिए, वैदिक मंत्रों का ज्ञाता होना चाहिए। आप सोचिए कि उस समय भी आप सोचिए कि इन समितियों के सदस्य होने के लिए इस तरह की अर्हताएं रखी गई थी। आज हमारे नेताओं के लिए क्या अर्हताएं हैं? पांचवी फैल है वो भी बन सकता है नेता, उसका परिणाम हमारे देश की जनता भुगत भी रही है। सभी व्यक्तियों का नाम अलग अलग ताड़पत्तों के टुकड़ों पर लिखकर किसी बड़े पात्र में डालकर किसी अबोध बच्चे द्वारा उतने ही सदस्यों के नाम को निकलवाया जाता था जिनका निर्वाचन करना है, और इस प्रकार तीस व्यक्ति चुने जाते थे जिन्हें विभिन्न समितियों में रखा जाता था। विभिन्न समितियां देखेंगे, संवत सतवारियम ये विद्वानों की वार्षिक समिति थी। तोट्टवारियम ये छह सदस्य सदस्यीय उप वन समिति थी। एरावारियम ये छह सदस्यीय तालाब समिति थी। पौन पौन वरियम बरियम ये स्वर्ण समिति थी, पनीटा वारियम ये चीनी समिति थी, ठीक है। समिति के सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष का होता था और ऐसी व्यवस्था की थी कि केवल वही व्यक्ति जो पिछले तीन वर्षों से किसी सदस्य समिति का सदस्य नहीं है वह नया सदस्य चुना जाए, यानी कि कहने का मतलब है कि दोबारा चुनाव नहीं हो सकता था इनका। यह चोलकालीन ग्राम प्रशासन का महत्वपूर्ण जनतांत्रिक पहलू था। संवत सतवरियम अन्य समितियों के कार्यों की देखरेख करती थी और महासभा के महत्वपूर्ण कार्य समस्त सार्वजनिक एवं व्यक्तिगत भूमि पर नियंत्रण, कृषि एवं जंगलों की समुचित व्यवस्था, निवासी का निपटारा, कर लगाना, वसूलना, बेगार लेना, पेयजल सिंचाई मार्गों की व्यवस्था, मंदिरों, शिक्षण संस्थानों, दान गृहों का प्रबंधन करना। उन्हें ग्राम के संबंध में न्यायिक अधिकार भी थे। ग्रामवासियों के स्वास्थ्य, जीवन एवं संपत्ति की सुरक्षा आदि का कार्य होता था। सबसे महत्वपूर्ण कार्य राजस्व संग्रह करके सरकारी कोष में जमा करना होता था इनका। महासभा की बैठक और गांव के मंदिर में अथवा तालाब किनारे अथवा किसी वाटिका में ग्रामवासियों और सभी सदस्यों की उपस्थिति में की जाती थी। यह एक जनतांत्रिक व्यवस्था थी, यहाँ जनता का भी ख्याल रखा जाता था। नगरम व्यापारियों से संबंधित सभा थी जो व्यापारिक केंद्रों का प्रबंधन देखती थी। विभिन्न व्यापारिक वर्गों, प्रतिष्ठानों और उद्योगों पर कर की दरों का निर्धारण और वसूली का दायित्व नगरम पर का ही होता था। नगरों में विकसित हथकरघों, व्यापारिक प्रतिष्ठानों आदि से कर संग्रह का कार्य नगरम नगरम के अधीन था। नगरम वसूल वसूले गए धन का उपयोग नगरों के व्यापारिक और औद्योगिक विकास हेतु, यातायात एवं नगर विकास हेतु करती थी। इस प्रकार चोलों की स्थानीय स्वशासन प्रणाली अद्वितीय थी और शासन का स्थानीय शासन में न्यूनतम हस्तक्षेप एक विलक्षण पहलू था, तो इसे भी याद रखिएगा। फिर बात आती है चोल राज्य की, किसकी? चोल समाज की। तो इसमें आप देखेंगे कि चोलकालीन समाज वर्ण व्यवस्था पर आधारित था। समाज में मुख्यतः ब्राह्मण, गैर ब्राह्मण वर्गों में विभाजित था। समाज में वैदिक आर्य ब्राह्मण वर्ग परंपरा को पूर्ण सामाजिक महत्ता प्राप्त हो चुकी थी। उन्हें महत्वपूर्ण अधिकार भी प्राप्त थे। अभी तक आप देखिए कि ब्राह्मणों को काफी अधिकार दिए जाते थे, समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि एक तरह से आप सोचिए कि उन्हें, आप समझ रहे हैं कि वो कर्म कांडों यानी कि वो जानते थे किस तरह से उन्हें सबसे आगे रहना है, ठीक है। दक्षिण भारत में चोल कालीन कालीन समाज में क्षत्रिय और वैश्य वर्ग के रूप में नियमित वर्ग की अनुपस्थिति मिलती है, क्योंकि यहाँ एक समृद्ध कृषि व्यवस्था, मजबूत कृषक आधार के कारण शासक वर्ग में भी वर्ग में भी शामिल होते थे। ये वेल्लार उच्च स्तरीय शूद्र वर्ग के थे और इस कारण समाज ब्राह्मण एवं गैर ब्राह्मणों में विभाजित था। इस तरह का सामाजिक विभाजन दक्षिण भारतीय सामाजिक संरचना की विशेषता थी। गैर ब्राह्मण वर्ग भी कृषक और गैर कृषक वर्ग में विभाजित थे। गैर कृषक वर्ग भी दो भागों में विभाजित था, वलंगे और एडंगे। ब्राह्मण और बेल्लार जो समाज के सर्वाधिक प्रभावशाली समूह थे, वलंगे का समर्थन करते थे क्योंकि वे किसी न किसी रूप से भूमि और कृषि उत्पादन से संबंधित थे। एडंगे की बात करें तो वर्ग में छोटे व्यापारी, दस्तकार और मजदूर शामिल थे। ये एडंगे जातियां विशेषाधिकार युक्ति वलंगे जातियों के विरुद्ध उग्र विद्रोह और विरोध किया करते थे।
और इड़ंगे जातियों में कम्माल दस्तकार जाति के लोग अपनी आर्थिक उपयोगिता के लिए महत्वपूर्ण समझे जाते थे। मंदिरों के निर्माण में उनकी उप-, उपयोगिता के कारण उनकी श्रेष्ठ स्थिति स्वीकार की जाने लगी। चोल सम्राटों ने इनकी आर्थिक उपयोगिता से प्रभावित होकर इन्हें यज्ञोप यज्ञोपवीत धारण करने की अनुमति दी, दे दी थी। और इस प्रकार समकालीन दक्षिण भारत में सामाजिक जीवन का आधार मुख्यतः आर्थिक था। चोल साम्राज्य में दास प्रथा भी विद्यमान थी, परंतु दासों के साथ किसी अमानवीय व्यवहार की सूचना नहीं मिलती है, यानी कि ठीक ठीक अवस्था में थी। इस समय ज्यादा उनके साथ भेदभाव नहीं किया जा रहा था। चोल समाज में स्त्रियों की स्थिति सामान्यतः अच्छी थी, वे प्रशासन में भाग लेती थी, संपत्ति में भी उन्हें अधिकार होता था। इस समय आप देखेंगे पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था, और परंतु सती प्रथा और बहु विवाह और देवदासी प्रथा का प्रचलन प्रचलन समाज में था, और जो उनकी निम्न स्थिति का घोतक थे। समाज में प्रयास सजातीय विवाह करने की प्रथा थी, परंतु अनुलोम और प्रतिलोम विवाह भी होते थे इस समय भी। चोलकालीन समाज में मंदिरों एवं महत्वपूर्ण मंदिरों की महत्वपूर्ण भूमिका थी। मंदिर सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक गतिविधियों के केंद्र के रूप में उभरे। मंदिर प्रयास शिक्षा के औपचारिक केंद्र भी होते थे इस समय। और आप देखेंगे कि क्या होते थे, शिक्षा के केंद्र भी होते थे। चोलकालीन धार्मिक दशा को देख लीजिए, इसका में धार्मिक दशा क्या थी, दशा क्या थी। चोल काल में दक्षिण भारत में दक्षिण भारत में पौराणिक शैव और वैष्णव धर्मों का अत्यंत प्रचार प्रसार हुआ, और इन धर्मों के प्रचारक शैव नायार और वैष्णव अला वालावारों के धार्मिक गीतों, भजनों और प्रवचनों में अलौकिक जादुई शक्ति भरी हुई थी। और फलतः आप देखें दक्षिण भारत में ब्राह्मण धर्म एवं भक्ति आंदोलन की उत्थान इस युग में उल्लेखनीय घटना है। और इन धर्मों का अतिशय लोकप्रियता के प्रभाव के फलस्वरूप दक्षिण भारत में जमे और धर्मों की जड़ें उखड़ने लगी। चोल साम्राज्य शासकों ने शैव धर्म को पैसा दिया और आरंभिक चोल शासक आदित्य प्रथम ने कावेरी नदी के तट, दोनों तटों पर विशाल शिव मंदिर का निर्माण भी करवाया था। राजराज प्रथम ने तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर तथा राजेंद्र प्रथम ने गंगे कांड चोलपुरम में शिव मंदिरों का निर्माण भी करवाया था। ये मंदिरों से भी कई बार पूछ लेता है कि इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो इन्हें भी याद रखिए। कुछ चोल शासकों ने धार्मिक कट्टरता भी दिखाई, जैसे कुलोतुंग द्वितीय ने गोविंदराज विष्णु मंदिर की प्रतिमा को समुद्र में फेंकवा दिया था। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह के कट्टर शासक भी थे इस समय। चोल काल में शैव धर्म से संबंधित दर्शन, भक्ति गीतों, ग्रंथों का विकास हुआ। नवी नंबी अंडार नंबी ने शैव धर्म से संबंधित सिद्धांतों को प्रतिपादित किया और सेक्किलार ने पेरीपुराण नामक शैव ग्रंथ लिखा था। चोल काल में वैष्णव धर्म का भी व्यापक प्रचार प्रसार हुआ। इस काल में विष्णु आदि देवी देव देवी की देवों की मूर्तियां मूर्तियां और वैष्णव धर्म की लोकप्रियता को सूचित करती है। नाथ मुनि नामक अलवार संत ने वैष्णव भक्ति गीतों का संपादन किया, जो तो आगे यमुनाचार्य एवं रामानुजाचार्य जैसे प्रसिद्ध वैष्णव आचार्य हुए। रामानुजाचार्य ने विशिष्ट द्वैतवाद का प्रतिपादन कर भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान किया। इस तरह यह काल धार्मिक सहिष्णुता का काल था। शैव वैष्णव धर्म के साथ साथ अन्य धर्मों की विचारकों को भी स्वतंत्रता प्राप्त की। इस धार्मिक विकास ने स्थापत्य एवं मूर्ति कला को अपने तरीके से प्रभावित किया। चोलकालीन अर्थव्यवस्था को भी देख लीजिए, इकोनॉमी को भी, क्योंकि आप देखिए कोई राज्य चल रहा है, कोई शासन व्यवस्था चल रही तो उसमें इकोनॉमी का भी बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है। चोल काल में उन्नत अर्थव्यवस्था की झलक मिलती है। इसका आधार उन्नत कृषि और विकसित व्यापार एवं वाणिज्य था। चोलकालीन अर्थव्यवस्था में कृषि का व्यापक महत्व था। भूमि काश्तकारी दो प्रकार की होती थी। भूमि या तो पंचायत के अधिकार के अंतर्गत होती थी अथवा भूमि धरों के निजी अधिकार में। ये भूमि धर अपना भुगतान राजा को देते थे। चोल राजाओं ने कृषि की उन्नति के प्रयास किए और राजराज और कुलोंग कुलोतुंग प्रथम ने भूमि का सर्वेक्षण करवाया, सिंचाई का प्रबंध भी किया। कावेरी नदी पर कई बांधों का निर्माण करवाया था, कई तालाबों का निर्माण भी करवाया था। कुलय बाहोर इस काल की भूमि व्यवस्था में सामंतों का महत्वपूर्ण स्थान था। उपज के अनुसार भूमि को बारह कोटियों में बांटा गया था। वैली भूमि माप की इकाई हुआ करती थी इस समय। इस काल में एक कई बार ये पूछ लेगा कि वैली किससे संबंधित थी, तो भूमि माप से की इकाई थी, भूमि मापने की। इस काल में वस्त्र उत्पादन प्रमुख उद्योग था और विभिन्न धातुओं की सहायता से अस्त्र शस्त्र, आभूषण और बर्तन आदि बनाए जाते थे। पालनाड लोहास्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र था। गोलकुंडा में हीरे की खानें थी। मार्को पोलो ये इस बात को स्वीकारता है। लेखों में कांसे तांबे का काम करने वाली सैनियों का उल्लेख मिलता है। इस काल में व्यापार और वाणिज्य विकसित अवस्था में था, तो ये भी याद रखिएगा। बाह्य देव ब्रह्मादेव ब्राह्मणों को दान में दी गई भूमि कहलाती थी। देवदान मंदिरों को दान में दी गई भूमि। सालभोग भोजनालयों को दान में दी गई भूमि थी। आंतरिक एवं विदेशी व्यापार में बंदरगाहों का महत्वपूर्ण स्थान था। राजराज एवं कुलोतुंग प्रथम ने व्यापार हेतु चीन दूत दूत मंडल को भेजे और व्यापारियों का स्थानीय संगठन नगरम कहलाता था। और लेखों में मणि ग्रामम और वर्लोजियर नानादेशी आदि व्यापारिक संघों के संबंध में सूचना मिलती है। पश्चिमी तट पर क्योलोन प्रमुख बंदरगाह था। पूर्वी तट पर आप देखेंगे पुरी, कावेरीपट्टनम, साली यूर आदि प्रमुख बंदरगाह हुए। सूती कपड़ा, मसाले, अनाज, हाथी दांत, सींग आदि का निर्यात होता था। मार्को पोलो घोड़ों घोड़ों के व्यापार का जिक्र करता है इस समय कि घोड़े को घोड़ों का भी व्यापार होता था, खरीदे बेचे जाते थे। चोल काल में प्रमुख सोने के सिक्के उत्थान और मघान थे। और आप देखेंगे मानक सिक्का कल, कलंजू था और कासु भी एक स्वर्ण सिक्का था। चोल काल में, में विशेष ग्रामीण क्षेत्रों में सामाजिक, आर्थिक और जीवन के केंद्र में मंदिर होते थे। मंदिर विभिन्न व्यापारिक पूंजी लगाते थे। मंदिर विविध व्यापारिक पूंजी लगाते थे। मंदिर के अधिकारियों के लिए नियमित आय का होना आवश्यक था।
भूमि कर के अतिरिक्त कुछ और कर लिए जाते थे। आयाम राजस्व कर था, मरमज्जादी ये व्यक्ष कर हुआ करता था, कड़मे ये सुपारी के व्यापार पर कर था, मने दूरे ये गृह कर था, कठे दूरे ये व्यापारिक प्रतिष्ठान पर कर था, पंबीर ये तेल घानी कर था, पड़ी कावल ये ग्राम सुरक्षा कर था, वाल वासिल वासिल्फ सिल्फरमम ये व्यापार कर था। समग्र रूप से चोल काल का आर्थिक जीवन विविधता और समृद्धि का युग था। इस युग में चोल राजाओं ने भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। और चोल काल की साहित्य और कला और साहित्य की बात करें हम लोग तो दक्षिण भारत में तमिल प्रदेश के राजनीतिक पटल पर पल्लवों के उपरांत चोलों का आगमन होता है और फलता सत्ता के साथ साथ उन्हें पल्लव कला परंपरा में भी विरासत में मिली और इस स्थापत्य की द्रविड़ कला परंपरा शैली को चोलों ने पराकाष्ठा पर पहुंचा दिया था। चोल अगर आप देखें तो चोल कालीन कलाकारों ने अपनी कुशलता का प्रयोग पाषाण मंदिर और मूर्तियां बनाने में भी किया। चोल कालीन मंदिरों का विषय में फर्ग्यूसन ने कहा है कि चोल कलांतर ने दानवों की भांति इसका निर्माण करवाया, रत्नाकारों के रूप में इनका विन्यास किया। ईंटों के स्थान पर पत्थरों का प्रयोग चोलों के काल में ही आरंभ हुआ, जिसे मामल्ल या कांचीपुरम के मंदिरों में आप लोग देख सकते हैं। चोल मंदिर निर्माण की मुख्य विशेषताएं थी वर्गाकार व ऊंचे विमान, मंडप, गोपुरम, कलापूर्ण स्तंभों से युक्त बेहद बेहद सदन और आदि। चोलों ने अपनी शक्ति एवं ऐश्वर्य का प्रदर्शन भव्य उत्तुंग शिखर मंदिरों के निर्माण में किया। राजराज प्रथम द्वारा निर्मित तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर द्रविड़ शैल्प कला की सर्वोत्तम कृति है। इसे भारतीय वास्तु कला की कसौटी माना जाता है। राजेंद्र प्रथम ने गंगे कोंड कोल चोलपुरम तथा विजयालय में चो चोलेश्वर मंदिर का निर्माण भी कराया। इस काल की मूर्ति कला में लुप्त मोम तकनीक तथा पंचलोह मूर्ति कला तकनीक का प्रयोग किया गया। इस काल में पाषाण मूर्ति मूर्तियों से भी अधिक धातु कांस्य मूर्तियों का निर्माण हुआ। सर्वाधिक सुंदर कांस्य मूर्तियां नटराज शिव की थी। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे अर्धनारीश्वर, पार्वती, स्कंद आदि की मूर्तियां भी बनाई गई। इस काल में तमिल भाषा पर साहित्य पल्लवित हुई और अलवार और नायनारों ने महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना भी की। कम्मन, कुट्टम और पुगले निद नामक तमिल साहित्य की त्रिरत्न हुए। कम्मन ने तमिल रामायण की रचना की थी। पुगले निद ने महाभारत के नल दमयंती को नल वे वेड़वा नाम से तमिल काव्य का रूप दिया। कुट्टम ने रामायण के उत्तरकांड का तमिल अनुवाद किया। नंबी अंडार नंबी को तमिल व्यास कहा जाता है। और सेक्किलार ने पेरी पुराणम की रचना की थी। चोल शासकों ने ब्राह्मण धर्म को संरक्षक दिया, फलस्वरूप संस्कृत साहित्य की लोकप्रियता बढ़ी और इसका तमिल में भी अनुवाद हुआ। कन्नड़ साहित्य की त्रिरत्न हो गए पंप ए आदि पुराण, पुन ए शांति पुराण और रन ए अजित अजीत पुराण अजीत पुराण। ठीक है, तो ये कहानी आपकी खत्म होती है कहाँ चल के दक्षिण भारत के जो भी राजवंश रहे हैं उनके बारे में एक ओवरव्यू ले लिया है।
और आगे हम लोग बात करेंगे पूर्व मध्यकालीन भारत पर हम लोग एक सामान्य चर्चा करेंगे और मुझे लगता है कि इसमें भी बेहतर आप लोग समझ पाएंगे। बहुत सारे आपके वंश इसमें भी आपको देखने को मिलेगी, तो उन्हें भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। और आपके कुछ सवाल हो तो आप लोग बताइएगा, वरना एक से दो बार आप लोग इन क्लासों को देखिए नॉर्मल तरीके से और गुजर जाइए। और एक बात और बता दूं आप लोगों को, आप लोगों को क्या करना है कि अगर आपके पास टाइम है तो मेरा मानना है कि आप लोगों को क्या देख लेना चाहिए, NCERT पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते रहेंगे।